जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से हम पढ़ रहे हैं Lucent ऑब्जेक्टिव सामान्य ज्ञान। ये न्यू एडिशन बुक है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, डेफिनेटली आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। अभी हमारा चल रहा है इसमें भूगोल यानी Geography, और हमने इसमें स्थलाकृति आज हमने पढ़ना है। 19 नंबर एक्सरसाइज तक हमने कंप्लीट कर लिया था, तो 20वां एक्सरसाइज शुरू करते हैं, स्थलाकृति। साथ ही अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा जरूर, और अच्छा लगने पर अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। पहला प्रश्न है यहाँ पे, जलोढ़ पंख कहाँ निर्माण होते हैं? जलोढ़ पंख होता है पहाड़ के तलीय क्षेत्र पर। तलीय को कहीं कहीं तटीय भी लिखा रहेगा, तो बात एक ही हुआ, पहाड़ के तलीय क्षेत्र पर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है। एक संकरी, गहरी तथा तीव्र ढाल युक्त किनारों वाली नदी घाटी को किस नाम से जाना जाता है? उसे हम कहते हैं कैनियन। कैनियन जो तीव्र ढाल होगा उसे हम क्या कहते हैं? कैनियन। अपरदन के सामान्य चक्र में पुनर्योजन को दर्शाने वाली स्थलाकृति कौन सी है? अधःकृतित विसर्प। अधःकृतित विसर्प। ऑप्शन नंबर ए। संप्राय मैदानों का निर्माण नदी की किस अवस्था में होता है? यह निर्माण होता है जीर्णावस्था में, जीर्णावस्था। ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन नदी का निक्षेपात्मक स्थल रूप नहीं है? निक्षेपात्मक स्थल रूप है, पहले देख लेते हैं, बाढ़ का मैदान, प्राकृतिक तटबंध जिसको लेवीज कहते हैं, और जलोढ़ पंख एवं शंकु, ये सब इसका निक्षेपात्मक स्थल रूप है, जबकि नदी विसर्प या मियांडर ये नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका गलत है। चाप झील तथा विसर्प नदी घाटी के किस भाग के लक्षण है? यह है मध्य मार्ग का, मध्य मार्ग का। ऑप्शन नंबर बी। नदी के उस ज्वारीय मुहाने को क्या कहा जाता है जहां मीठे और खरे जल का स्वमिश्रण होता है? ये होता है आपका ज्वार नदमुख, ज्वार नदमुख। ऑप्शन नंबर बी। नदी के उस मुहाने पर जहां से नदी समुद्र में गिरती है, त्रिकोण रूप में जलोढ़ भंडार मिट्टी का निर्माण करती है, वो होता है डेल्टा। डेल्टा, डेल्टा का परिभाषा वही है कि जो नदी जो है जब समुद्र में मिलती है तो अपने साथ वो मिट्टी बहा कर लाती है, तो उससे जो त्रिभुजाकार त्रिकोण रूप में जलोढ़ का निर्माण होता है वो क्या होता है? डेल्टा कहलाता है। भी आकार की घाटी किससे बनती है? भी आकार की घाटी नदी से बनती है, नदी से। छारन झील यानी ऑक्सबो लेक है, इसमें से कौन सा ऑक्सबो लेक का उदाहरण है? तो परित्यक्त नदी मोड़, परित्यक्त नदी मोड़ पे बनता है झारन झील, ये पूछा गया था। नदी के अपरदन से बनी स्थलाकृति इसमें से कौन सी है? नदी के अपरदन से बना स्थलाकृति गॉर्ज है, गॉर्ज। नदी के निक्षेपण से बनी स्थलाकृति, ये था अपरदन, ये है निक्षेपण, तो नदी के निक्षेपण से क्या बनेगा? प्राकृतिक तटबंध, प्राकृतिक तटबंध। Option number D.
निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृति का निर्माण नदी के युवावस्था में होता है? नदी के युवावस्था में होता है गॉर्ज, सॉरी गॉर्ज का निर्माण, गॉर्ज। ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है। अर्धचंद्राकार मरुस्थलीय आकृति किस नाम से जानी जाती है? ये अर्धचंद्राकार ये जाना जाता है बरखान के नाम से, बरखान। बहते हुए नदी जल द्वारा निर्मित आकृति विहीन मैदान को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? Peneplain, peneplain. Option number B. पवन के अपरदनात्मक, पवन के अपरदनात्मक कार्यों के परिणाम स्वरूप तीन फलक या पार्श्वों वाले कठोर शैल के टुकड़े किस नाम से जाने जाते हैं? ये होता है आपका ड्राई कांटर, ड्राई कांटर। रेगिस्तानी भागों में बरखानों की दो समानांतर श्रेणियों के मध्य रेत मुख्य गलियारा जिससे होकर कारवा मार्ग आगे बढ़ता है, निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? ये कहलाता है गासी, गासी। लोयस जमाव के अति बृहत क्षेत्र कहाँ मिलते हैं? लोयस जमाव के अति बृहत क्षेत्र मिलते हैं उत्तरी चीन में, उत्तरी चीन। मरुस्थलीय क्षेत्रों में पवन द्वारा उड़ाई गई रेत की बड़ी मात्रा के निक्षेपण से निर्मित स्थल रूप को क्या कहा जाता है, जिसका नामकरण फ्रांस के अलसस प्रांत में स्थित एक ग्राम के नाम पर यानी एक गांव के नाम पर किया गया है? यह है लोयस, लोयस। मरुस्थलीय भागों में असामयिक वर्षा से बनी अल्पकालिक झीलों के सूख जाने पर सिल्ट एवं नमक के निक्षेपण से बनी समतल स्थलाकृति को क्या कहेंगे? ये हो जाएगा playa, playa. Option number D. Loess का निर्माण किससे होता है? लोयस का निर्माण होगा पवन से, पवन। चंद्राकार बालू के टीले को क्या कहते हैं? चंद्राकार बालू के टीले को बरखान कहते हैं। रिपीटेड प्रश्न हो गया। अपरदन के किस कारक द्वारा बरखान का निर्माण होता है? ये निर्माण होगा पवन के द्वारा, पवन। अपरदन के किस कारक द्वारा ज्यूजेन का निर्माण होता है? ज्यूजेन का निर्माण होता है पवन के द्वारा ही, पवन। गारा स्थलाकृति कहाँ मिलती है? गारा स्थलाकृति मिलेगा मरुस्थल में, मरुस्थल। गारा या छत्रक शिला का निर्माण किस कारक या किस दूत के द्वारा होता है? ये हो जाएगा पवन के द्वारा ही, पवन। सिप, सिफ का निर्माण किससे होता है? सिफ का निर्माण होता है पवन से, पवन। रेगिस्तानी क्षेत्रों में पर्वतों से घिरी बेसिन जिसके चारों ओर से छोटी छोटी नदियां गिरती है, निम्नलिखित में से किस नाम से जानी जाती है? उसे कहा जाता है बालसन, बालसन। अफ्रीका के सहारा क्षेत्र में धूल दानव यानी डस्ट डेविल के नाम से निम्नलिखित में से किसे जाना जाता है? बालू का स्तूप का खिसकाव, बालू का स्तूप का खिसकाव।
ड्रमलिन क्या है? ड्रमलिन एक अंडाकार पर्वत है, अंडाकार पर्वत। अंडों की टोकरी स्थलाकृति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ड्रमलिन से, ड्रमलिन। भेड़ पीठ शैल या रॉस मुटेनो का निर्माण निम्नलिखित में से किस प्रक्रम के द्वारा किया जाता है? हिमनद के द्वारा, हिमनद। भेड़ पीठ शैल या रास मुटोनो के निर्माण हिमानी के किस क्रिया के द्वारा किया जाता है? अपरदन, अपरदन, ऑप्शन नंबर ए। यू आकार की घाटी कहाँ पाई जाती है? यू आकार की घाटी हिमानी क्षेत्र में, हिमानी क्षेत्र में, ऑप्शन नंबर ए। मोरेन कहाँ बनते हैं? मोरेन बनता है हिमानी क्षेत्र में। मोरेन कहाँ बनता है? हिमानी क्षेत्र में। हिमखंड ग्लेशियर के पिंड होते हैं जिनका भाग, जिनका भाग समुद्र तल से ऊपर होता है, जिनका भाग समुद्र तल से ऊपर होता है। आ, लटकती घाटियां कहाँ पाई जाती है? लटकती घाटी मिलेगा हिमानी क्षेत्र में, हिमानी मतलब ग्लेशियर वाले एरिया में। ड्रमलिन के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो ड्रमलिन के बारे में हिमानी क्षेत्र की उल्टी नौ के आकार की स्थलाकृति होता है drumlin, option number B. Arete है, एरिट क्या है? हिमानी प्रदेश के कंघीनुमा तेज किनारे वाली नग्न चट्टानों की दीवार, ऑप्शन नंबर सी। हिमनद निर्मित घाटी अंग्रेजी के किस वर्ड की या किस अक्षर की तरह होता है? तो ये होता है यू की तरह, यू वर्ड करना गलत होगा, अक्षर ही होगा। हिमनद द्वारा जमा किए गए अवसाद जब गोलाकार पहाड़ियों के रूप धारण कर लेता है तो उसे हम कहते हैं drumlin, drumlin, option number B यहाँ सही होगा। ट्रेम्बलो स्थलाकृति का निर्माण किस प्रक्रम द्वारा होता है? यह हो जाएगा सागरीय तरंग, सागरीय तरंग। स्टेक स्थलाकृति का निर्माण निम्नलिखित में से किस प्रक्रम के द्वारा होता है? सागरीय लहर, सागरीय लहर, ऑप्शन नंबर सी। पिंगो स्थलाकृत निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाया जाता है? पिंगो स्थलाकृत ये हो जाएगा परिहिमानी, परिहिमानी। फ्योर्ड किस प्रक्रम से निर्मित होता है? फ्योर्ड हो जाएगा समुद्री तरंग से, समुद्री तरंग। क्रास्ट प्रदेश निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? क्रास्ट प्रदेश स्थित है युगोस्लाविया में, युगोस्लाविया। लेपीज किस क्षेत्र से संबंधित स्थलाकृत है? लेपीज है क्रास्ट से, क्रास्ट, ऑप्शन नंबर डी। चूना प्रदेश में पाए जाने वाले किप के आकार के गर्त को क्या कहा जाता है? ये गर्त होता है घोल रंध्र, घोल रंध्र, ऑप्शन नंबर बी। क्रास्ट क्षेत्र में कंदरा को विलयन छिद्र से सीधे मिलाने वाली लंबवत या कुछ झुकी हुई नली को क्या कहा जाता है? ये कहा जाएगा ponor, ponor, option number D. Karst प्रदेश में डोलाइन के ऊपरी सतह के ध्वस्त हो जाने पर ऊपरी भाग के खुल जाने से निर्मित छिद्र को क्या कहा जाएगा? इसे हम कहते हैं क्रास्ट खिड़की, कास्ट खिड़की। क्रास्ट प्रदेश के कंदरा के ऊपरी छत से जल से रिसकर नीचे गिरने पर उसके साथ घुले हुए पदार्थों के अधिक ताप एवं वाष्पीकरण तथा सी ओ टू गैस से मुक्त होने के कारण छत से लटकने वाले स्तंभ को किस नाम से जाना जाता है? ये हो जाएगा आपका स्टेले, स्टेलेकटाइट, स्टेलेकटाइट। घोल रंध्रों यानी सिल्क होल्स, सिंक होल्स के विस्तृत रूप को किस नाम से जाना जाता है? ये हो जाएगा आपका डोलाइन, डोलाइन। निम्नलिखित में से कौन क्रास्ट स्थलाकृति के अंतर्गत नहीं आता है? क्रास्ट स्थलाकृति के अंतर्गत नहीं आएगा केटल हॉल, केटल हॉल। निम्नलिखित में से कौन क्रास्ट स्थलाकृति से संबंधित नहीं है? तो ये आपका एस्टर नहीं है, जबकि लेपीज, स्टेलकटाइट और डोलाइन ये सब क्रास्ट स्थलाकृति से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन घुली हुई चट्टान के निक्षेपण होने से बना हुआ है? यह है आपका स्टेलेगमाइट, स्टेलेगमाइट। युवाला कहाँ मिलते हैं? युवाला मिलेगा आपको चूना पत्थर प्रदेश में, चूना पत्थर प्रदेश में। स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट के एक दूसरे से मिल जाने से जो स्थलाकृति बनती है उसे हम क्या कहते हैं? वो होता है कंदरा स्तंभ, कंदरा स्तंभ। ऑप्शन नंबर ए। आगे है अंधी घाटियां पाई जाती है। अंधी घाटियां होता है क्रस्ट प्रदेश में, क्रस्ट प्रदेश। Option number A. स्टेलेकटाइट, स्टेलेगमाइट और स्तंभ यानी पिलर्स किसके भू आकृति निक्षेपण से बना हुआ है या किसका ये है? तो ये हो जाएगा भूमिगत जल से, भूमिगत जल। चूने के पाषाणीय लटकते स्तंभ को क्या कहते हैं? अश्च्युतासम, अश्च्युतासम। निम्नलिखित में से किसको आकाशीय स्तंभ कहा जाता है? आकाशीय स्तंभ है स्टेलेक्टाइट, स्टेलेक्टाइट। अंग्रेजी का गीजर शब्द आइसलैंड के किस शब्द से निकाला गया है? यह है आपका गेसीर से, गेसीर से। गेसीर किस द्वीप की महान गीजर है? गेसीर है आइसलैंड का, Iceland. Option number C. Yellowstone park जहां लगभग एक हज़ार गीजर और चार सौ गर्म जल की झरने हैं, निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? ये मिलेगा आपको संयुक्त राज्य अमेरिका में, संयुक्त राज्य अमेरिका। ओल्ड फेथफुल गीजर किस देश में स्थित है? ओल्ड फेथफुल गीजर संयुक्त राज्य अमेरिका में। सबसे अधिक यही है, एक सौ, बहुत अधिक हुआ। जिस कुएं में जल स्वचालित दाब के माध्यम से निकलता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहेंगे हम उत्सृत कूप, उत्सृत कूप। निम्नलिखित में से कौन सा गीजर भारत के बिहार प्रांत में अवस्थित है? बिहार के प्रांत में मिलेगा आपको सीताकुंड, सीताकुंड। यहाँ भी गीजर लगा मतलब गर्म पानी होगा। वह विशिष्ट कुएं को क्या कहते हैं जिससे भूमिगत जल अपने दबाव के कारण स्वतः धरातल पर निकलते रहता है? वो होता है उत्सृत कूप, उत्सृत कूप।
अर्क अल्टजियन वेल यानी उत्सुप्त कूप अल्ट व्याज प्रदेश के नाम पर आधारित है। यह प्रदेश किस देश में स्थित है? यह है ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया। ग्रेट आर्टिजियन बेसिन निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में ही। संसार का सबसे बड़ा पाताली जल का बेसिन कहाँ पे है? पाताली जल का बेसिन है ऑस्ट्रेलिया के बृहत बेसिन में। जल निर्गमन छिद्र किस प्रकार के स्थलाकृति में पाए जाते हैं? ये मिलेगा आपको चूना पत्थर क्षेत्र में, चूना पत्थर क्षेत्र। हवा के तेज वेग से बने रेतीले टीले को क्या कहा जाता है? ये आपका होता है ड्यून, ड्यून। ज्वालामुखी गतिविधि के किस प्रकार के झील बनते हैं? ज्वालामुखी गतिविधि से किस प्रकार का झील बनता है? काल्डेरा झील, काल्डेरा। संयुक्त राज्य अमेरिका के डेथ वैली अवस्थित है। डेथ वैली स्थित है कैलिफोर्निया में, कैलिफोर्निया। समुद्र के बहिर्वृष्टि भूमि कहलाती है, समुद्र में बहिर्वृष्टि भूमि कहलाती है प्रायद्वीप, प्रायद्वीप। निम्नलिखित मैदानों में से कौन सा एक चूना पत्थर स्थलाकृति से संबंधित है? स्थलाकृति से संबंधित है क्रस्ट मैदान, क्रस्ट मैदान। ऐसे आधे घिरे हुए तटीय जल समूह का जिसका खुले समुद्र में निर्बाध जल प्रवाह होता है उसे हम कहते हैं नदी मुख, नदी मुख। तो ये टोटल 78 प्रश्न थे, मैंने कंप्लीट किया। आगे जो आपका एक्सरसाइज है विश्व के मरुस्थल, उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।